Be a part of powerful digital news network नवी मुंबई नेटवर्क तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पानी के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें जबकि वेस्ट से चार कॉरोना पॉशिटिव मरीज पाई गया है बता दें कि एक से दस की एज ग्रूप में आज दो बच्चेया कोरोना पॉसिटिफ पाए गई 21 से 30 की एज ग्रूप में तीन महिलाएं एक पुरुष कोरोना पॉसिटिफ पाए गई 31-40 की एज ग्रूप में आज एक महिला दो पुरुष कोरोना पॉजिटिव पाए गए 41-50 की एज ग्रूप में तीन महिलाएं चार पुरुष कोरोना पॉजिटिव पाए गए और पच्चास से अधे के एज ग्रूप में एक महिला और चार पुरुष कोरोना पॉसिटिव पाए गए कल्यान पश्चिम गोविन्द वाडी उनतीस वर्ष पुरुष कोरोना पॉसिटिव और पूर्व नांधी वली अठाइस वर्ष महिला कोरोना पॉसिटिवkov कल्यान पूर्व नांदी वली 35 वर्ष पुरुष कोरुना पॉजिटिव डोंबी वली पस्चिम सुभाश रोड 41 वर्ष पुरुष कोरुना पॉजिटिव डोंबी वली पस्चिम गोपी नाच चौग 26 वर्ष महिला कोरुना पॉजिटिव डोंबी वली पस्चिम मोटा गाउ 24 वर्षे महिला, कोरुना पॉजितिव, डुम्भी वली पस्चीम, उमेश नगर, 5 वर्षे लड़की, कोरुना पॉजितिव डोंबी वली पस्चिम गरीबा चावाडा 35 वर्ष्य महिला कोरूना पॉजिटिव डोंबी वली पूर्व सोनार पाडा 56 वर्ष्य पुरूश कोरूना पॉजिटिव दोंबी वली पूर्व आजिदे मातोश्री स्कूल के पास 42 वर्ष पुरुष कोरुना पॉजिटिव दोंबी वली पूर्व जिम खाना रोड 78 वर्ष पुरुष कोरुना पॉजिटिव डुम्बी वली पूर्व हाज मलंग रोड 42 वर्ष पुरुष कोरोना पॉजिटिव आमभी वली दत्त मंदिर के पास 48 वर्ष ये महिला कोरोना पॉजिटिव वैसे दुखत गटना ये भी रहे कि कल्यान पस्षिम गोविन्द वाडी की रहिवासी एक सत्तर वर्ष महिला की आज कोरोना संक्रमन से मौत हो गई तो चलिए अब डालते एक नदर कुल कोरोना संक्रमन के आख़ों पर कोरोना पॉजिटिव कुल संख्या 825, कोरोना मामले 26 मैं 2020 याने आज 21, कोरोना मुक्त व्यक्तियों की संख्या 280, कोरोना संक्रमन सिम्रित्यों का आख़ा 23, कोरोना का इलाज ले रहे नागरिकों की संख्या 522 ब्योरो रिपोर्ट नवीमी नेटवर्प